दोस्तों, बॉलीवुड एक्टर anupam kher ने सोशल मीडिया पर कुछ ऐसा पोस्ट किया जिसके चलते पूरे सोशल मीडिया पर सनसनी फैल गई है। anupam kher का पोस्ट देखकर बॉलीवुड खिलाड़ी को मजबूरन ये कहना पड़ा कि अब तो रुक जाओ। दोस्तों, बॉलीवुड के दिग्गज एक्टर anupam kher ने अपने न्यू लुक से सभी को हैरान कर दिया है, जिसे देखने के बाद हर कोई दंग हो गया है। सड़सठ साल की उम्र में anupam kher ने अपनी बॉडी का एक जबरदस्त पिक्चर शेयर किया है। आपको बता दें कि उनका ये नया लुक उनकी upcoming film Shiv Shastri Balboa का है। anupam kher ने हाल ही में फिल्म का पहला पोस्टर शेयर किया, जिसमें उनका ये नया अवतार देखने को मिल रहा है। इससे पहले उनको इस अवतार में कभी भी नहीं देखा गया है। इसे देखने के बाद akshay kumar के होश भी उड़ गए हैं। दोस्तों, बता दें कि anupam kher ने सोशल मीडिया पर अपनी अपकमिंग फिल्म shiv shastri balboa से अपना पहला लुक रिवील कर दिया है। इस पोस्टर में वो बॉक्सिंग अवतार में नजर आ रहे हैं। उन्होंने अपने दोनों हाथों में बॉक्सिंग ग्लव्स पहने हुए हैं और रिंग में उतरने को तैयार हैं। पोस्टर को शेयर करते हुए एक्टर ने लिखा, मेरी अगली रिलीज होने वाली फिल्म का नाम है shiv shastri balboa. ये एक साधारण इंसान के असाधारण व्यक्तित्व की कहानी है। ये कहानी आपको हंसाने के साथ-साथ आपके दिल में खूबसूरत भावना भी जगाएगी, आत्मविश्वास की। दोस्तों, बता दें कि anupam kher को इस अंदाज में देखकर खुद akshay kumar भी हैरान हो गए हैं। उन्होंने भी shiv shastri balboa का पोस्टर शेयर किया, जिसके साथ ही अक्षय ने ट्वीट करते हुए चोलबाजी अंदाज में लिखा, dearest anupam kher, stop it now please. मैंने आपको बॉडी बनाने को कहा था, पर आप तो कुछ ज्यादा ही सीरियस हो गए। Poster looks interesting, good luck for Shiv Shastri Balboa, keep going. गौरतलब है कि anupam kher की यह फिल्म shiv shastri balboa 10 फरवरी को रिलीज होगी। फिल्म में anupam kher के अलावा नीना गुप्ता, नरगिस फाखरी, जुगल हंसराज और शारिब हाशमी भी नजर आएंगे। काफी लंबे समय के बाद जुगल हंसराज की इस फिल्म के जरिए वापसी हो रही है। इस फिल्म का डायरेक्शन अजय वेणुगोपालन ने किया है। बता दें कि shiv shastri balboa दो अजनबियों की कहानी है जो अमेरिका में मिलते हैं। anupam kher ने बेशक अपनी अपकमिंग फिल्म का पोस्टर अब रिलीज किया हो, लेकिन ये पोस्टर लॉन्चिंग इवेंट शुक्रवार यानी कि 20 जनवरी को ही हो गया था। anupam kher की इस नई फिल्म shiv shastri balboa का पोस्टर शुक्रवार को मुंबई में मशहूर बॉक्सर मैरी कॉम ने लॉन्च किया था। मैरी कॉम की बायोपिक को हिंदी सिनेमा की बेहतरीन बायोपिक में गिना जाता है। इस फिल्म में प्रियंका चोपड़ा ने मैरी कॉम का किरदार अदा किया था। वही Mary Kom film Shiv Shastri Balboa के पोस्टर लॉन्च पर पहुंची तो anupam kher ने कहा, मैरी कॉम से बड़ी इंटरनेशनल स्टार और कौन हो सकती है, उनके अंदर बहुत ही सादगी है। मुझे लगता है कि जो आदमी खुलकर हंस सकता है उसका दिल बहुत साफ होता है। anupam kher ने इस मौके पर आगे कहा कि मेरी ये फिल्म 10 फरवरी को कई बड़े स्टार्स की फिल्मों के साथ रिलीज हो रही है, इसीलिए मेरी ये जिम्मेदारी ज्यादा बढ़ गई है। मेरी ये कोशिश है कि इस फिल्म का अधिक से अधिक प्रमोशन करूं। दोस्तों, बताते चलें कि 10 फरवरी को ही कार्तिक आर्यन की फिल्म शहजादा भी रिलीज हो रही है। यानी बॉलीवुड के दिग्गज स्टार anupam kher की कार्तिक आर्यन के साथ बॉक्स ऑफिस पर भिड़ंत होने वाली है। दोस्तों, बताते चलें कि फिल्म Shiv Shastri Balboa दो अजनबियों की कहानी है जो अमेरिका में मिलते हैं। anupam kher के मुताबिक ये बहुत ही प्रेरणादायक फिल्म है। ऊंचाई के बाद एक बार फिर नीना गुप्ता के साथ इस फिल्म में काम करने का मौका उन्हें मिला है। काफी लंबे समय बाद जुगल हंसराज इस फिल्म के जरिए कमबैक कर रहे हैं। इस फिल्म का डायरेक्शन अजयन वेणुगोपालन ने किया है, जो इससे पहले मेट्रो पार्क सीरीज का डायरेक्शन कर चुके हैं। फिल्म में नरगिस फाखरी भी नजर आने वाली है। दोस्तों, आपको anupam kher का ये अवतार कैसा लगा हमें कमेंट करके जरूर बताइएगा। वीडियो अगर पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं, जिससे हमारी सभी वीडियोस के नोटिफिकेशंस आप तक पहुंचते रहें।